Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे। कौन सा टॉपिक? जो है Islam and Sufism. इंपॉर्टेंट क्यों? देखो, ये जो टॉपिक है Sufism, ये आपने Chapter 3 दिल्ली सल्तनत में भी पढ़ा, ठीक है, मतलब ये टॉपिक सुना पढ़ा जो भी है, ठीक है, मैंने ही बताया। फिर Chapter 4 में भी आया मुगल एम्पायर में, फिर Chapter 5 में फिर आया आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट में, और हर बार सर ने क्या बोल दिया कि आगे पढ़ोगे आगे पढ़ोगे। अब आगे कब? तो इंतजार की घड़ी यहां पे खत्म होती है, ठीक है। अब देखिए क्या है हमारा chapter, devotional paths to the divine. अब यहां पे आपको डिवाइन मतलब क्या है कि आप एक दिव्य की बात कर रहे हैं, एक सुपरनैचुरल की बात कर रहे हैं। अब वो हिंदुइज्म में अलग-अलग देवी देवता हो गए, ठीक है, सिखिज्म का भी जैसे आगे पढ़ेंगे हम, ठीक, क्रिश्चियनिटी में भी अलग, जैसे ईसा मसीह को मान लिया उन्होंने, ठीक है, जीसस को मान लिया। वैसे ही अब जैसे देखोगे आप तो क्या है, Islam में अल्लाह को मान लिया। तो यहां पे क्या है, Islam and Sufism जो है, तो आप देखोगे कि जो मेन स्ट्रीम रिलीजन है Islam जो है, ठीक है, जो धर्म है, उस Islam मतलब जैसे जो छोटे बच्चों को नहीं पता है ना, तो Islam मतलब क्या, Islam यानी जैसे मुस्लिम्स बोलते हैं ना, मुस्लिम रिलीजन हम बोलते हैं, तो मुस्लिम्स जो उस धर्म को फॉलो करते हैं वो कौन सा धर्म है, वो है Islam, ठीक है। अब Islam के बारे में हम पढ़ेंगे और Islam में Sufism के बारे में पढ़ेंगे। क्यों पढ़ेंगे? तो यहां पे हम क्या पढ़ रहे हैं, यहां पे हम भक्ति सेंट्स के बारे में जैसे अभी तक हमने पढ़ा, तो उनके अलग-अलग रास्ते थे कहां तक पहुंचने के, मोक्ष तक पहुंचने के, वो आपने हिंदुइज्म के पर्सपेक्टिव से देखा। ठीक वैसे ही चीज Islam में भी रही, ठीक है, Islam में भी रही कि Islam में सूफीज जो थे उन्होंने एक अपना अलग रास्ता दिया कि आप ये जो पूरा रिचुअलिस्टिक सोसाइटी है, ठीक है, उससे अलग होके पर्सनल लेवल पे अल्लाह और आपके बीच में क्या कर सकते हो, एक कनेक्शन स्टैब्लिश कर सकते हो। उस चीज को मैं आपको बताने वाला हूं। देखो और समझो एक इंपॉर्टेंट बात क्या, कि स्पेसिफिकली Islam का क्यों पढ़ रहे हैं हम, क्योंकि अगर आपको ध्यान हो तो मैं हम मिडिवल पीरियड को लेके चल रहे हैं साथ में अपने पूरा मिडिवल पीरियड Chapter 1 से दौड़ लगाना चालू किए, Chapter जो लास्ट Chapter होगा Chapter 10, तो वहां पे हम अपने मिडिवल पीरियड को कंप्लीट करने वाले हैं, खत्म करने वाले हैं। तो इस मिडिवल पीरियड में आप क्या देखते हो कि मिडिवल पीरियड में देश में हिंदुइज्म पहले था, जैसे हिंदू रूलर्स थे सारी चीजें, लेकिन बाद में बाद में जैसे दिल्ली सल्तनत, तो, तो दिल्ली सुल्तान आए, तो वो जब आए तो अपने साथ में देखो उन्होंने यहाँ के रूलर्स को हराया, वो सब हुआ, वो अलग चीज है, लेकिन उन्होंने क्या किया, अपने साथ में एक अलग नया रिलीजन लेके आए। अब हमें यह भी पढ़ना जरूरी है, यह भी जानना जरूरी है कि क्या डेवलपमेंट हुआ, क्या रिलीजियस डेवलपमेंट हुआ उनके आने के बाद में। आया ना समझ में? तो उनके आने के बाद में जो रिलीजियस डेवलपमेंट हुआ वो Islam में हुआ होगा। अब Islam के अंदर क्या ट्रांसफॉर्मेशन आया, जैसे आप देखोगे हिंदुइज्म के अंदर भक्ति मूवमेंट चला, तो वैसे Islam के अंदर क्या चला होगा, ठीक है, वो था Sufism. Sufism को समझिएगा अच्छे से, ठीक है। अब देखो तो यहां पे क्या है, सेंट्स एंड सूफीज। तो जिस तरह से आपने अभी भक्ति सेंट्स के बारे में पढ़ा, अलग-अलग सेंट्स के बारे में पढ़ा आपने, ठीक है, नयनार्स, अलवर, अलवर्स के बारे में, फिर आपने वैष्णवाइट के बारे में पढ़ा, ठीक है, बहुत सारे सेंट्स के आपने नाम सुने, नाथपंथी के बारे में, योगी के बारे में, सिद्धास के बारे में, जब सबके बारे में आपने पढ़ा तो आपने वो हिंदुइज्म के पर्सपेक्टिव से पढ़ा। अब जब आप Islam में इसी तरह के सेंट की बात करते हो, अगर मैं ये कहूं कि Sufis are the saints of Islam, तो भी गलत नहीं है, क्योंकि जो भक्ति सेंट्स है ना, वो जिस तरह की बात करते हैं ठीक उसी तरह की बात सूफी सेंट्स भी कर सकते हैं, तो they are the saints of Islam. ठीक, अब देखो यहां पे क्या है, तो the saints had much in common with the Sufis. ये जो सेंट्स थे, जो भक्ति सेंट्स थे, उनमें और सूफी सेंट्स में बहुत ज्यादा समानताएं हैं, बहुत ज्यादा क्या है, आपको सिमिलैरिटीज देखने को मिलेगी। कैसे, क्या सिमिलैरिटीज? तो जैसे यहां पे क्या लिखा है, हम सूफीज की अगर बात करें तो सूफीज वर मुस्लिम मिस्टिक्स, ठीक है। मुस्लिम मिस्टिक्स मतलब क्या है? मिस्टिक्स मतलब एक तरह के जादूगर। मुस्लिम मिस्टिक्स जादूगर कैसे? अब ऐसा नहीं कि इनको जादू करते आता था टोपी में से खरगोश निकाल के उड़ाएंगे, या वो खरगोश थोड़ी उड़ेगा, खरगोश दौड़ेगा, कबूतर उड़ाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं करते थे। अब यहां पे जैसे मैं आपको बताऊं तो भक्ति सेंट्स जो थे, भक्ति सेंट्स को हमने क्या कंसीडर किया? भक्ति सेंट्स को भी हम जादूगरों की तरह मान, मानते थे, हिंदू मिस्टिक्स मानते थे उन्हें। कैसे? चलो एक एग्जांपल देता हूं, एक कहानी मुझे ध्यान आई। नरसिंह मेहता के बारे में मैंने बताया था आपको, ठीक, पिछले वीडियो में ही हमने डिस्कस किया कि नरसिंह मेहता जो थे तो गुजरात के वहां के क्या थे, एक भक्ति सेंट थे जो भगवान विष्णु की क्या करते थे, पूजा करते थे, ठीक है, उनके टुवर्ड्स बहुत ज्यादा डिवोटेड थे। तो अब उन्होंने क्या जादू कर दिया, मतलब जादू ऐसा कोई वही टोपी में से खरगोश कबूतर निकालने वाला नहीं है, मतलब उनका पर्सनल डिवोशन इतना ज्यादा होता था अपने डेटी के टुवर्ड्स, अपने भगवान के टुवर्ड्स, कि भगवान उनके लिए चमत्कार कर देते थे। तो नरसिंह मेहता ने भगवान के प्रेम में मग्न होकर अपनी सारी प्रॉपर्टी वॉपर्टी सब बेच दी। उन्होंने बोल दिया सब मोह माया है, छोड़ो छाड़ो, भगवान के भक्ति कीर्तन भजन करो। लेकिन उनकी एक बेटी थी, क्या नाम था, नानी बाई, ठीक है। तो नानी बाई जो थी ना, तो नानी बाई की जब शादी तय होती है, तो जब शादी तय हुई तो ससुराल वालों ने दहेज मांगा। अब नरसिंह मेहता जो है तो वो दहेज कहां से लाके देंगे बताओ, ठीक है, नरसिंह कह लो या नरसिंह कह लो एक ही बात है। तो नरसिंह मेहता अब दहेज कहां से लाके देंगे? तो नरसिंह मेहता ने क्या बोल दिया कि भैया देखो, मैंने तो अपना सब कुछ त्याग दिया है भगवान के लिए, कृष्ण जी के लिए, ठीक है, तो विट्ठल के लिए, विठोबा के लिए मैंने सब कुछ अपना त्याग दिया है, वही लाएंगे मेरे लिए, मेरी बेटी की शादी वही करेंगे, ठीक है, मेरी बेटी क्या हो गई, उनकी एक तरह से भांजी हो गई, ये मान लिया उन्होंने। तो मायरे का कंसेप्ट रहता है एक, ठीक है, जो राजस्थान गुजरात वाले बच्चे हैं वो समझ जाएंगे। मायरा, मायरा क्या होता है? मायरा मतलब मामा पक्ष जो रहता है ना बेटी का, तो मामा पक्ष वाले क्या लेके आते हैं, आ, सारे गिफ्ट्स वगैरह लेके आते हैं शादी में, तो उसमें जेवरात होते हैं, सब कुछ, ये सारे हार वार साड़ी और ये सब कुछ, ये सब कुछ लेके आते हैं। अब नरसिंह मेहता की बेटी जो थी नानी बाई, नानी बाई के तो कोई मामा थे नहीं ऐसे, लेकिन नरसिंह मेहता ने क्या बोल दिया कि कृष्ण भगवान ही तेरे मामा हैं, वो लाएंगे तेरे लिए तो मायरा, ठीक है, जो दहेज मांग रहे हैं तो दहेज कहां से आएंगे, तो तेरे मामा लेके आएंगे। अब क्या होता है, शा, शादी वाले दिन एक आ, सावरिया सेठ आते हैं नानी बाई की शादी में, ठीक है, और आपने सुना होगा नानी बाई को मायरो, ठीक है, इस तरह का एक शब्द आपने सुना होगा कहीं ना कहीं। तो नानी बाई को मायरो मतलब ऐसा कहा जाता है कि नानी बाई के लिए जितना मायरा जो उस नानी बाई के जो मामा थे, जो कि एक्चुअली एग्जिस्ट नहीं करते थे, लेकिन सावरिया सेठ जो एक कृष्ण भगवान का क्या होता है, एक इनकारनेशन माना जाता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे जादू हुआ एक, ठीक, कि आप देखोगे जो सेंट्स हैं, मतलब मैं आपको एक एग्जांपल, ऐसे सूफीज के साथ भी बहुत सारे एग्जांपल है, सूफीज के साथ में बहुत सारे एग्जांपल है। सेंट्रल एशिया के जो कुछ सूफी सेंट्स रहे हैं, अब मुझे एग्जैक्ट नाम ध्यान नहीं आ रहा है, तो राबिया बसरा नहीं, वो तो फीमेल है, ठीक है, मतलब वो फीमेल सूफी सेंट थी, उनके साथ नहीं, एक दूसरे मेल सूफी सेंट थे जिन जिनके साथ मतलब ऐसे मिस्टिक इंसिडेंट होते हैं, उनसे कहा कि भैया इसकी जान चले गई है, तुम तुम बोलो तो आ, मतलब तुम अल्लाह से अगर प्रेयर करोगे, तुम अल्लाह की अगर इबादत करोगे तो क्या होगा कि अल्लाह इसके अंदर जान ला देंगे। तो बोलता हाँ ला देंगे, और क्या होता है सूफी सेंट ने उसको टच करा तो उसके अंदर जान आ गई। तो इस तरह की बहुत सारी जादुई या फिर कह सकते हैं बहुत सारी आ, ऐसे इंसिडेंट हुए हैं जिसके चलते लोग बोलते हैं कि यार इन्होंने भी अप, अप, अपना एक तरीका बनाया भगवान के टुवर्ड्स, अल्लाह के टुवर्ड्स अपने आप को समर्पित किया और उससे क्या कर दिया उन्होंने, जादू करके दिखा दिया। तो इस तरह से इन्हें क्या माना जाता था, जैसे हिंदू सेंट्स को मिस्टिक माना जाता था, वैसे ही सूफीज को मुस्लिम मिस्टिक माना जाता था, ठीक है। अब क्या होता है, तो they rejected outward religiosity and emphasized love and devotion to God and compassion towards all fellow human beings, ठीक है। अब यहां पे क्या है, तो जो सूफी सेंट्स थे उसी तरह से ठीक जिस तरह से हिंदू सेंट्स थे, ये सिमिलैरिटी बता रहा हूं मैं आपको, जो स्टेटमेंट लिखा ना, the saints had much in common with Sufis, तो सूफीज और सेंट्स में यही कॉमन था। सूफीज सेंट्स भी जैसे बहुत सारे क्या थे, सब कुछ छोड़ छाड़ के बढ़िया भगवान की भक्ति में लीन, तो सूफीज भी क्या है, फकीर थे एकदम, ठीक है, सब कुछ छोड़ दिया, हमें क्या करना है, हम तो बस उसके ऊपर वाले की इबादत करेंगे उस तरह से, ठीक है। उन्होंने क्या कह दिया, तो आउटवर्ड रिलीजियोसिटी जितनी भी है, ठीक है, कि पांच टाइम क्या करना है आपको, नमाज पढ़ना है, ये करना है, वो करना है, उन्होंने बोला ये नहीं होगा, हम तो क्या करेंगे, मन में बस उसका नाम जपते रहेंगे, ठीक है, उसका बार बार जिक्र करते रहेंगे। जिक्र अभी क्या होता है आगे बताऊंगा मैं आपको। तो उस तरह के आइडियाज के साथ में क्या होता है कि जो मेन स्ट्रीम Islam था, मेन स्ट्रीम Islam से आप देखोगे तो जिस तरह से हिंदुइज्म में से एक भक्ति कल्ट निकल के आया, तो वैसे एक सूफी कल्ट निकल के आया। जो सूफी जो थे तो डायरेक्ट रिलेशन की बात करते थे भगवान के बीच में और उनके बीच में। तो ये सारे आइडियाज डेवलप हुए over the period of time. आगे ना समझ में, मिडिवल पीरियड का डेवलपमेंट अगर समझोगे तो दिल्ली सुल्तान जो आए तो उन्होंने Islam लेके आए, Islam इंडिया में आए, Islam के साथ साथ में सूफी सेंट्स भी आए जिन्होंने एक अपना अलग Islam से हट के आ, कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं कि जो सुपर नेचुरल तक पहुंचने की जो बात हो रही थी ना, तो एक अपना अलग रास्ता दिया, ठीक है। आगे ना समझ में, ये समझ में आना चाहिए। तो अब क्या देखो, they had a different notion with the complex religion of Islam. Complex religion of Islam मतलब क्या है कि शरीयत लॉ को मानो, ठीक है, उसके हिसाब से कुछ भी अलग नहीं करना है, पांच टाइम आपको नमाज रोजा रखना है। तो ये जो कॉम्प्लेक्सिटी है ना रिलीजन की, उस कॉम्प्लेक्सिटी से वो परेशान थे लोग। उन्होंने क्या कहा कि भगवान ने तो कुछ, अल्लाह ने कुछ खुद आके थोड़ी ना बोला है। तो अब क्या है कि वो कॉम्प्लेक्सिटी से परेशान थे और उस कॉम्प्लेक्सिटी के चलते क्या उन्होंने बोला कि हमारा तो एक सीधा सा रास्ता है, क्या कि मेरे बीच में और अल्लाह के बीच में क्या है, एक सीधा सीधा कनेक्शन है। उस चीज की बात करी उन्होंने, ठीक है। कैसे बात करी क्या, तो सब कुछ एक्सप्लेन करता हूं, देखो मैं, चलो ठीक है, यहां पे आपको समझ में आएगी वो चीज क्या। तो Islam प्रोपेगेटेड स्ट्रिक्ट मोनोथीज्म और सबमिशन टू वन गॉड। अब Islam जो है ना, जो मैंने आपको कॉम्प्लेक्स रिलीजन की बात बताई, तो क्या है कि वहां पे मोनोथीज्म, स्ट्रिक्ट मोनोथीज्म की बात करते हैं कि सिर्फ एक अल्लाह को मानना है, इस तरह की बात है। जैसे जब आप रिलीजियस टेक्स्ट देखोगे, मेन स्ट्रीम Islam को देखोगे, तो क्या होता है, मोनोथीज्म का मतलब ये होता है कि एक भगवान में विश्वास रखना, एक, एक सुपरनैचुरल। देखो अब मैं क्या है साइमल्टेनियसली भगवान अल्लाह सारे नाम एक साथ मिक्स कर दे रहा हूं, तो उसमें जज मत करना, ठीक है। क्या है, क्योंकि सब कुछ एक ही है ना, एक ही तो सुपरनैचुरल पावर होता है। तो वही चीज यहां पे Islam प्रोपेगेटेड स्ट्रिक्ट मोनोथीज्म और submission to one God. Submission to one God मतलब क्या है कि एक ही अल्लाह को मानना है, उस तरह की बात करता है Islam. लेकिन यहां पे क्या होता है, तो in the eighteenth and nineteenth century religious scholars develop different aspects of holy law, Shariat and theology of Islam. अब क्या होता है कि एटीन्थ नाइनटीन्थ सेंचुरी आते आते क्या होता है कि अलग-अलग स्कॉलर्स ने अलग-अलग तरह के क्या कर दिए, अलग-अलग तरह के आपको यहां पे देखने को मिलेगा, तो शरीयत लॉज वगैरह डेवलप कर दिए। शायद एट्थ और नाइन्थ है, एटीन्थ नाइनटीन्थ नहीं है, एट्थ और नाइन्थ है, ठीक है। तो अलग-अलग शरीयत लॉज और ये सारा सब कुछ डेवलप कर दिया। अब इसके चलते क्या होता है, इसके चलते आपको देखने को मिलेगा कि कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती चले गई रिलीजन में। कॉम्प्लेक्सिटी वही कि इतनी नमाज पढ़ो, ऐसा करो, वो करो, वो सारे अब इंटरप्रिटेशंस आ गए, सब कुछ हो गया। तो सूफी सेंट्स जो थे ना, तो Sufism was different from this. Sufism ये मोनो, स्ट्रिक्ट मोनोथीज्म, इन सारी चीजों से अलग था Sufism. Sufism क्या बताता था, देखो कैसे अलग था। ये जो सवाल हमने यहां पे देखा ना कि they had a different notion with the complex religion of Islam. तो Islam के जो complex religious point of view थे उससे अलग Sufism कैसे हुआ, क्या हुआ, ये देखो। तो Sufis provided with an additional dimension that favoured a more personal devotion to God, ठीक है। सूफीज ने क्या किया, एक एडिशनल डायमेंशन दे दिया Islam को। सूफी सेंट्स ने एक, अ, Islam से, मतलब ऐसा नहीं कि Islam को अपोज कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने बोल दिया कि यहां से भी आप पहुंचोगे अल्लाह तक, हम जहां से ले जाएंगे वहां से भी पहुंचोगे। तो Sufis provided with an additional dimension that favoured a more personal devotion to God. एक ज्यादा पर्सनल बात करी उन्होंने, बोल दिया कि, अ, जरूरी नहीं कि हमें बहुत ज्यादा रिचुअलिस्टिक होना पड़ेगा, डायरेक्ट मन की आवाज से बुलाऊंगा तो आएंगे, ठीक है, ऊपर वाला जो है वो मन की आवाज से बुलाने से आएगा। इस तरह से पर्सनल डिवोशन को उन्होंने एक्सप्रेस किया, ठीक। The Sufis often rejected the elaborated rituals and codes of behaviour demanded by Muslim religion scholar, ठीक है, मुस्लिम रिलीजियस स्कॉलर्स। तो मुस्लिम रिलीजियस स्कॉलर्स जो हैं, ठीक है, अब जो चर्च, अ, मतलब मस्जिद में जो बैठे हैं, तो उन्होंने क्या कर दिया है, बहुत एलाबोरेटेड रिचुअल्स बता दिए, ऐसे करना है आपको, ठीक है, आपको ऐसे नमाज पढ़ना है, ये करना है, वो करना है, सारी चीजें, इतना रोजा रखना है, ऐसे वैसे।
सारी चीजें बताई। तो जो सूफीज थे ना वो अलग कैसे थे, तो वो इसी तरह से अलग थे। उन्होंने क्या कर दिया, इन सारी चीजों को रिजेक्ट किया, बोला नहीं ठीक है ये एलेबोरेटेड रिचुअल्स, कोड्स, इन सारी चीजों की जरूरत नहीं है, पर्सनल मैटर है ना मेरा, ठीक है, ऊपर वाले से मेरी डायरेक्ट बात होती है, उन्हें उधर भी जियो है इधर भी जियो है, उस तरह से डायरेक्ट कनेक्शन है। तो वो चीज हुई यहां पे, ठीक। They, they sought union with God much as a lover seeks his beloved with the disregard for the world. अब देखो क्या है, एक इंसान है वो किसी से प्रेम करता है, मतलब दो प्रेमी रहते हैं ना, तो वो क्या है, दुनिया जाए एक तरफ, हमें तो क्या है आपस में मतलब एक दूसरे से। तो जो सूफीज थे उन्होंने भी यही बात बताई क्या, कि वो किस तरह की यूनियन चाहते हैं भगवान के साथ में, कि जैसे दो प्रेमियों के बीच में रहती है, दो लव बर्ड्स रहते हैं उनके बीच में कैसी यूनियन रहती है, उस तरह की कि दुनिया किधर भी जाए ठीक है, उससे उन्हें कोई लेना देना नहीं है, डिसरिगार्ड फॉर द वर्ल्ड, ठीक। दे वो क्या कर रहे हैं कि भगवान बस मेरे लिए तो भग-, अ, अल्लाह है, मेरे लिए ऊपर वाला है, मैं तो उसी को क्या करूंगा, उसी को एक तरह से, अ, चाहता हूं और उसी के टुवर्ड्स डिवोटेड रहूंगा पूरी तरह से, वो चीज है। तो यहां पे Sufism जो है वो आपको मेन स्ट्रीम Islam जो है उससे ऐसे अलग होते हुए मिलेगा। अपोजिशन नहीं है, किसी प्रकार के कोई ग्रजेस नहीं है, प्रॉब्लम नहीं है, बस क्या है रास्ते अलग हैं। ठीक वैसे ही आपको भक्ति में भी दिखेगा क्या कि वो रिचुअलिस्टिक, वो कॉम्प्लेक्स, अ, मतलब, अ, कॉम्प्लेक्सिटीज जो थी कि जि-, जि-, जिस जो आम आदमी से शायद दूर थी, आम आदमी, अ, उस चीज के लिए नहीं बना था ना, तो आम आदमी के लिए तो क्या है कि डायरेक्ट पर्सनल अफेयर होना चाहिए आपका गॉड के साथ में, सुपर नेचुरल पावर के साथ में, उस सुपर, अ, सुप्रीम सोल के साथ में, ठीक है। ये कहानी थी पूरी। अब देखो क्या है, तो सिमिलैरिटी विद सेंट्स, तो अब सेंट्स के साथ में कैसी सिमिलैरिटीज है, तो मैंने आपको वैसे तो बता दिया कि इनकी फिलोसॉफी जो है, फिलोसॉफी जो क्या है कि मन की आवाज से बुलाना है आपको, क्या करना है, एक पर्सनल आपका डिवोशन आपके डेटी के टुवर्ड्स होना चाहिए, वो दोनों, दोनों जगह देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। पर्सनल कनेक्शन जो है, पर्सनल अटैचमेंट जो है, पर्सनल लव, ठीक है, पर्सनल, अ, कह सकते हैं अटैचमेंट जो है वो भक्ति सेंट्स में भी देखने को मिलेगा, सूफी सेंट्स में भी देखने को मिलेगा। उसके अलावा क्या सिमिलैरिटीज है और, तो जैसे यहां पे क्या बताया गया है, both of them composed poems and literature was written, ठीक है। तो क्या है, पोएम्स लिखी जाती थी, यहाँ पे सूफी सेंट्स भी लिखते थे, और जैसे आप देखोगे तो भक्ति सेंट्स भी लिखते थे। लिटरे-, लिटरेरी वर्क जो है तो फ्लरिश होता था, लिखते थे चीजें, ताकि क्या होता कि उनके बाद में जो लोग आएंगे, ठीक है, उन्हें जो फॉलो कर रहे हैं, उनके जो शिष्य हैं, ठीक है, वो लोग क्या कर सके, इस लिटरेचर का, इन पोएम्स का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने डिवोशन को शो करने के लिए। अब बोलोगे उनके डिवोशन के लिए वो अलग पोएम, उनके अलग भी बनाए, लेकिन एक जैसे हो गया ना, एक भजन बना दिया, अब मैं एक भजन गा दूंगा, आपको पसंद आ गया, आप भी गा रहे हो भजन, मारूंगा थोड़ी ना मैं आपको पकड़ के कोई, आप भी गाओ मैं भी गाता हूं, क्या दिक्कत है, वैसी चीज है। अब prose, anecdotes and fables developed around them, ठीक है। प्रोज मतलब गद्य हो गया, एनेक्डोट्स मतलब क्या होगा, छोटी छोटी जो कहानियां होती ना वो हो गए, फेबल्स मतलब क्या है, काल्पनिक कहानियां जो होती है। तो इस तरह से ये सारी चीजें बनाई गई ताकि क्या हो, ताकि सुनाई जा सके कहानियों से। कहानी सुन के ऐसा नहीं बस कहानी खत्म, पैसा हजम, ताली बजाओ, वो चीजें नहीं होती। कहानी मतलब क्या है, कहानी आपको एक मॉरल देके जाती है, मैंने हर बार बताया आपको। वो मॉरल से आप क्या कर सकते हो कि उस कहानी से इंस्पिरेशन लेके आप वैसा अच्छा बेहतर कर सकते हो, वो चीज रहती है ना। तो प्रोज, एनेक्डोट्स, फेबल्स वगैरह डेवलप होते हैं उस समय के आसपास में। Among the, among the great Sufis of Central Asia were Ghazali, Rumi and Sadi. अब देखो क्या है यहाँ पे, सेंट्रल एशिया की बात कर रहे हैं। सेंट्रल एशिया मतलब क्या हो गया, तो सेंट्रल एशिया जाने जैसे ये इंडिया है हमारा, ठीक है, यहाँ पे पाकिस्तान वगैरह हो गया, ये अफगानिस्तान हो गया, अब सऊदी अरेबिया वगैरह इधर चले जाओगे आप, तो ये जो पूरा एरिया है, ईरान, इराक, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ये जो पार्ट है पूरा, ठीक है, जो कह सकते हैं वेस्ट एशियन कंट्रीज है, यहाँ पे आप जैसे देखोगे Islam, मक्का, मदीना, सऊदी अरेबिया इधर, ठीक है, यहाँ से Islam का ओरिजिन पॉइंट है। उसके बाद में ये पूरा एरिया क्या है, इस्लामिक एरिया हो गया। तो ये जो सूफी सेंट्स हैं, ये सेंट्रल एशिया के जो प्रोमिनेंट सूफी सेंट्स रहे, तो गजाली हो गया, आ, मतलब गजाली हो गए, रूमी, सादी, उसके बाद में जैसे राबिया, तो ये सारे जो सेंट्स रहे, राबिया फीमेल सूफी सेंट रही है, जिन्होंने क्या किया है, जिन्होंने अपना एक पर्सनल क्या किया है, एक मतलब लव कह सकते हैं कि अपना एक पर्सनल अटैचमेंट सुप्रीम गॉड, एक सुप्रीम सोल जो है उसके टुवर्ड्स शो किया है, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि सेंट्रल एशियन प्रोमिनेंट सूफीज ये रहे हैं। अब ये सेंट्रल एशिया से ही क्या होता है, आपने देखा होगा कि दिल्ली सुल्तान जो है वो आए, मुगल्स जो है तो वो भी बाबर वगैरह सब किधर से आए, उज्बेकिस्तान वगैरह वहीं से आए। तो ये सारे जब सेंट्रल एशिया से आए ना लोग, तो सेंट्रल एशिया से जब सारे लोग आए, सारे रूलर्स आए, तो उन्हीं के साथ साथ में सेंट्स जो है, सूफी सेंट्स, ये भी आगे चल के आएँगे। अब जैसे रूमी जो है ना, तो अब आप मतलब एक मुझे ये कोट बहुत अच्छा लगा, देखो क्या है, तो respond to every call that excites your spirit, ठीक है, जो आपकी आत्मा को जो चीज झंझोड़ दे रही है ना, एक झनकार पैदा कर दे रही है, उस हर कॉल को आपको रिस्पॉन्ड करना है, ठीक है। आपका, आपकी इच्छा होती है दिल से क्या कि यार आपको गरीबों के लिए कुछ बहुत अच्छा करना है, तो बस जीवन में लक्ष्य ये रखो कि ऐसा नहीं कि आपको पैसे कमाना है करना है, आपको जो भी करना है गरीबों के लिए अच्छा करना, अच्छा कर देना है बस, ठीक है। तो क्या है, ये डायरेक्ट यहाँ पे मन की आवाज की जो बात होती है ना, उस चीज को करने के लिए प्रेरित करते हैं। तो ये सूफी सेंट्स, इस तरह से बहुत सारी और भी आपको बहुत अच्छे अच्छे कोट्स मिल जाएँगे। तो ये रूमी का जैसे कोट मिला था एक, ठीक है। अब देखो क्या है, तो the Sufis too believed that the heart can be trained to look at the world in different way. Sufis too believed मतलब क्या है, किसी और ने भी ऐसा बिलीव किया था क्या, सोचो, ठीक है। तो जी हाँ, नाथपंथी, सिद्धास, योगीस पढ़ा था, ठीक, पिछले वीडियो में ही पढ़ के आए। तो नाथपंथी, सिद्धास, योगीस के बारे में जब आपने पढ़ा समझा, तो आपको समझ में आया होगा कि वो किस चीज पे बात करते हो, बात करते हैं कि भैया मन पे कंट्रोल करो, ठीक है। तो हार्ट को आपको क्या करना है, आपके दिल को, ये चंचल है ना, बहुत मस्ती करता है, इसको ट्रेन करने की जरूरत है। कैसे ट्रेन करोगे, तो the Sufis too believe that the heart can be trained to look at the world in different way. तो इसी तरह से जो बता रहा हूं कि सूफी सेंट्स, भक्ति सेंट्स सब सिमिलर हैं, ठीक है।
अब देखो ये तो हम लोग, हम मूर्ख लोग इंसान जो है ना, हम लोगों ने क्या किया है, हम लोगों ने धर्म के नाम पे अलग अलग सोसाइटी को बांट दिया है, ठीक है, और कुछ बहुत ज्यादा कट्टर होते चले गए, फिर फिर कुछ बहुत ज्यादा क्या होते चले गए, उस लाइन को ऐसा पकड़ लिया कि नहीं नहीं धर्म ही सब कुछ है। बाकी आज से चलो अभी 2000 साल पहले, 4000 साल पहले, 10000 साल पहले, तो चीजें जब कुछ और रही होगी ना, हमने over the period of time क्या है, जैसे आप देखोगे बहुत सारे धर्म, अब कोई धर्म है तो 1400 साल पुराना है, कोई धर्म है तो 2000 साल पुराना है, तो सारे धर्म आपको अभी अभी ओरिजिनेट होते हुए दिख रहे हैं। ये हमने बनाए, ये हमने डिवाइड किया है, ठीक है। बाकी आप देखोगे अगर बेसिक क्रक्स जो है, एसेंस जो है, तो वो ह्यूमैनिटी है। सारे धर्म एक ही चीज सिखाते हैं, ठीक है, कि सब सुखी रहे। स, मतलब आपने सुना होगा ना, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामय सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवे। मतलब क्या है कि सभी लोग सुखी रहे, दैट्स इट। सारे रिलीजन यही चीज बताते हैं, क्लियर। अब देखो क्या है, तो यहां पे आपको जो समझ में आया कि Sufis to believed in the believe that the heart can be trained to look at the world in different way. तो कैसे ट्रेन करोगे भैया, आप दौड़ाओगे क्या uh, दिल को जमीन पे उतार के? तो यहां पे उन्होंने अलग अलग तरीके बताए, जैसे जिक्र, ठीक है। इन्होंने क्या बताया कि हार्ट को ऐसे ट्रेन किया जाएगा कि हम बार बार नाम लेंगे अल्लाह का, ठीक है, chanting the name of the supreme God, तो वो क्या हो गया, जिक्र करना, ठीक है, जिक्र करो। समा बांध देंगे हम, समा बांध देना मतलब क्या, आज तो शाम की समा बांध दिया, आपने ऐसा सुना होगा ना। बाकी समा शब्द क्या होता है वो मैं आपको बताता हूं। तो समा शब्द मतलब ये होता है कि आप जब क्या कर रहे हैं, आप किसी प्रकार से गाने वगैरह गाने के बाद में, जो जैसे आप गाना यहाँ पे क्या गाओगे, हाँ ये चीज भी समझो, अब ये समा से ही निकल के आई है कवाली। कवाली सुनी ना आपने। अब कवाली में क्या होता है, तो कवालियां बहुत तरह तरह की अलग अलग कवाली होगी। जैसे आपने क्या सुना होगा, अपने माँ बाप का तू दिल ना दुखा, एक कवाली वो मूवीज में आपने सुनी होगी। तो क्या है मूवीज में, जैसे आ, आ, कौन सी मूवी में, तो बजरंगी भाईजान में वो जो एक है, ठीक है, भर दे झोली मेरी। आ, तो अब ये सारी जो आप कवाली सुनते हैं, ये क्या है, ये एक तरह का Sufism के अंदर आ, अपना डिवोशन शो करने के लिए, ठीक है, Sufism में अपना डिवोशन शो करने के लिए म्यूजिक है, म्यूजिक का सहारा लिया गया है। कवाली के थ्रू आप समा बांध देते हो, मतलब आ, समा बांध देना एक तरह से कि आप लोगों को उस वहां पे होल्ड कर लेते हो। भाई देखो म्यूजिक जो है ना, म्यूजिक एक ऐसी चीज है जब वो आपको हर्ट करता है, ठीक है, जब वो आपको हिट करता है तो वो हर्ट नहीं करता है, ऐसा है। म्यूजिक एक ऐसी चीज है जब आपको लगता है ना, चुभता है ना, तो दर्द नहीं होता है, म्यूजिक आपको टच कर जाता है, वही चीज है यहाँ पे। तो म्यूजिक के थ्रू समा बांधने की बात की जाती है, मतलब माहौल बनाने की बात की जाती है, जिक्र करना, समा बांधना, राग्स, ठीक है। तो यहाँ पे डांस वगैरह ये सारी चीजें जो है, इसके थ्रू क्या किया जाएगा, ये मैंने आपको सारे टर्म समझा दिए। इसके थ्रू क्या किया गया, इसके थ्रू बात की जा रही है कि हार्ट को आप क्या कर सकते हो, ट्रेन कर सकते हो, ताकि वो क्या हो, ताकि वो आ, अपने डिवोशनल पाथ पे चलता रहे, भटके ना इधर उधर दुनिया में, ठीक है, वही चीज है। Along with this discussion of parables, ठीक है, डिस्कशन ऑफ पैराबल्स मतलब क्या है कि एग्जाम्पल्स, उदाहरण वगैरह, इन सारी चीजों की मदद की जाती थी, ताकि क्या हो कि जैसे हम कहानियों के थ्रू सुना बच्चों को सिखाते हैं ना, वो चीज। अब breath control under the guidance of a मास्टर और पीर, ठीक है। अब देखो तो सूफी जो है, Sufism जो है, तो वहां पे पीर, मुर्शीद, इन सारी चीजों का कंसेप्ट चलता है। पीर मतलब क्या होता है, जो टीचर होते हैं उन्हें मास्टर कहा जाता है, पीर कहा जाता है, ठीक है। अब पीर के क्या रहेंगे, बहुत सारे शिष्य रहेंगे एक तरह से। तो पीर वाला कंसेप्ट था was perform, was perform to train a heart. अब जो ट्रेनिंग की बात कर रहे हैं ना, यहाँ पे मैंने बताया हार्ट कैन बी ट्रेन्ड, तो जिक्र करना, अल्लाह का नाम जिक्र करना, ठीक है, समा बांध देना, राग्स परफॉर्म करना, उसके अलावा क्या है, ब्रेथ कंट्रोल। तो अब ये देखो ये सिमिलैरिटी है, तो ये सारी चीजें Sufism में भी आपको क्या करें, देखने को मिलेगी, आप ऑब्जर्व करोगे इन सारी चीजों का। अब जैसे जो पीर्स और होते थे, जो मास्टर्स होते थे ना, पीर होते थे, तो अब क्या होता था, अब मैं मास्टर हूं मान लो, मेरा सिखाने का तरीका अलग है, लेकिन अल्टीमेटली मैं क्या चाह रहा हूं कि वो सैल्वेशन मिल जाए उसे भी, उस इंसान को भी क्या है जो सुप्रीम गॉड है वहां तक पहुंच जाए, वो, वो उनकी एक बार क्या एक इमेज देख ले, या फिर कह सकते हैं उनमें एक बार भक्तिमय हो जाए, बस कुल मिला के सिंपल सी चीज। तो जो मास्टर होते हैं, मैं मास्टर हूं तो मैं क्या करूंगा, मेरा सिखाने का तरीका अलग होगा। देखो टीचर की बात करते, चलो टीचर पे बात निकली तो सारे टीचर क्या चाहते हैं कि बच्चों को समझ में आए कंसेप्ट, ठीक है। आप कहीं भी किसी भी यूट्यूब चैनल पे चले जाओ, आप कहीं भी अपने स्कूल टीचर से समझ लो, सभी का प्रयास क्या रहता है कि आपको बच्चों को समझ में आना चाहिए चीजें। अब सब जब ये सोचते हैं कि बच्चों को समझ में आना चाहिए, लेकिन सबके तरीके अलग-अलग होते हैं, आया ना समझ में? तो वैसे ही मास्टर और पीर जो होते हैं तो वो क्या करते हैं, उनका अपना एक तरीका होता है। ये आ गया तरीका, मेथड, ठीक है, तरीका शब्द वहां से ही निकल के आया है। और जो उनके तरीके को फॉलो करेंगे तो वो उनकी एक थ्रेड बन गई है। मान लो, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, मुझे बहुत खुशी होगी उस दिन में कि जैसे मैंने सोशल पढ़ाया आपको, ठीक है, आपको पसंद आया, अब आपके अंदर क्या होता है कि एक चिंगारी लग गई है, ठीक, कि यार सोशल तो सब्जेक्ट है बस, ठीक है, सोशल एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे जिया जा सकता है, पढ़ा नहीं जा सकता है, जिया जा सकता है। तो अब आप क्या कर रहे हो, आप कल को टीचर बन गए, आपने क्या किया, आपने अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाया, तो वो एक सिलसिला हमने एक थ्रेड बना दी, टीचर, टीचर के बाद में दूसरे टीचर बनेंगे, ठीक है, आप टीचर बनोगे, कॉन्ग्रेचुलेशंस, फिर उनके बाद में दूसरे टीचर बनेंगे, तो एक सिलसिला बन गया, ठीक। अब देखो ये जो एग्जांपल्स दिए तो इसके थ्रू टॉपिक समझना है हमें। क्या टॉपिक समझना है कि Sufism में एक मास्टर होता है, एक पीर होता है। पीर अपने तरीके से चीजों को सिखाता है, अपने तरीके से उस अल्टीमेट सुप्रीम गॉड तक लोगों को पहुंचाने की कोशिश करता है, और जो उनके तरीके को फॉलो करेंगे, एक टीचर के, एक मास्टर के, एक पीर के तरीके को जो फॉलो करेगा वो उनका सिलसिला कहलाएगा, ठीक है। तो जैसे आप देखोगे देश में बहुत सारे सिलसिले हैं, Sufism में बहुत सारे सिलसिले हैं, ठीक है, अलग-अलग क्या है, उनकी एक पूरी लीनिएज है। सिलसिला क्या है, spiritual genealogy of Sufi teachers, Sufi teachers की एक स्पिरिचुअल जीनोलॉजी, ठीक है। तो स्पिरिचुअल जीनोलॉजी मतलब क्या है कि मेरे आध्यात्म के हिसाब से मेरे बाद में जो और लोग आएंगे, जो मेरे आइडिया को आगे बढ़ाएंगे, उनके आइडियाज ऐड ऑन करेंगे, उनके आइडियाज को आगे बढ़ाएंगे, तो ये स्पिरिचुअल जीनोलॉजी हो गई, ठीक है, आध्यात्म की बात। जीनोलॉजी मतलब क्या होता है, तो जैसे मैंने बताया था कि बाबर, बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का अकबर, अकबर का जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, वो उनकी जीनोलॉजी हो गई, बायोलॉजिकल जीनोलॉजी। यहां पे स्पिरिचुअल की बात कर रहे हैं कि मैंने जो सीखा सिखाया वो मेरे शिष्य आगे बढ़ा दे रहे हैं, ठीक है, वो चीज है। देखो क्या है, each following a slightly different method, तरीका ऑफ इंस्ट्रक्शंस एंड रिचुअल प्रैक्टिस, ठीक है। तो यहां पे क्या हो रहा है कि हर जो सिलसिला है तो हर सिलसिले का क्या, अब जैसे एक टीचर है तो उनका एक अलग तरीका है, एक अलग क्या है, डिफरेंट मेथड, उसे तरीका कहा जाता है। ध्यान रखना ये शब्द तरीका जैसे कहां से आया, of instruction and ritual practices, मतलब सेल्वेशन के लिए, उस सुप्रीम गॉड में मिलने के लिए उनका एक अलग तरीका होगा, सबका एक अपना अपना अलग तरीका होगा। ये सिंपल सी सीधी सी सटीक सी कहानी है। आई होप आपको समझ में आई है कि Islam और Sufism में सूफी सेंट्स जो हैं, देखो टॉपिक इंटरेस्टिंग है ये, आपको बहुत सारी नई चीज जानने को मिलेगी, अलग-अलग डायमेंशन से समझ में आएगी चीजें, तो आना चाहिए वो। क्लियर, ये हो गया। अब आगे अगर बात करें तो Sufis from Central Asia settled in Hindustan. Hindustan मतलब क्या है कि उस समय पे जैसे बाबर आया तो बाबर ने क्या देखा, बाबर ने जो इंडिया था पूरा उसको हिंदुस्तान नाम दिया था, ठीक है। तो वैसे ही क्या होता है कि सूफीज जो तो सेंट्रल एशिया से हिंदुस्तान में, इंडिया में, भारत में, ठीक है, यहां पे सेटल हो गए वो। अब देखो क्या है, तो this process of, uh, this process was strengthened with the establishment of Delhi Sultanate. और दिल्ली सल्तनत के एस्टेब्लिशमेंट के बाद में सूफीज का जो माइग्रेशन रहा सेंट्रल एशिया से कहां हिंदुस्तान की तरफ, वो और ज्यादा स्ट्रांग हो गया। क्यों स्ट्रांग हो गया और ज्यादा, ये भी सिंपल सी चीज है जो आपको यहां से समझ में आ जाएगी। इसलिए स्ट्रांग हुआ क्योंकि दिल्ली सल्तनत में दिल्ली सुल्तान जो है वो किस रिलीजन के फॉलोअर थे, Islam के। Islam के फॉलोअर होने के साथ साथ में क्या है कि उन्होंने जो ये सूफी सेंट्स थे ये भी Islam को ही फॉलो करते थे, अल्लाह को ही मानते थे, बस इनका तरीका ही तो अलग था। तो इन्हें क्या, इन्होंने पैटर्नेज देना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, इन, मतलब इनकी सेवा वगैरह करना स्टार्ट कर दी, सारी चीजें हुई है। अब जैसे सेवा शब्द आई गया तो मैं आपको जैसे बताता हूं क्या, आपको अगर ध्यान हो यहाँ पे कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ठीक, ये नाम हो गया। अब ये नाम आपने कहां सुना था, चैप्टर थ्री में कहीं सुना था, ठीक है। तो अब आपको रिलेट करना है, कुतुब मीनार से कहीं सुना था, दिल्ली सुल्तान कौन थे उस समय पे, जरा कॉम्पिटिटिव वाले बच्चे जो भी हैं, ठीक है, अपने कान खड़े कर लो तेजी से, आपको ऐसे ही रिलेट करना है। तो ये सूफी सेंट हो गए, सूफी सेंट के पैरेलल कौन रूलर रहा है वो ध्यान रखना होगा, ठीक है, उनके टाइम पे कोई डेवलपमेंट हुआ है क्या, कुतुब मीनार जैसे जो है, तो किस सूफी सेंट के नाम के बाद में। चलो चैप्टर थ्री को हटाओ, चैप्टर फोर पे आ जाओ। तो अब आप सलीम, सलीम कौन, तो अकबर का बेटा सलीम, वो भी सलीम नाम किसी एक सूफी सेंट के नाम से ही रखा गया था ना। कौन थे वो सूफी सेंट जिनके नाम से सलीम जो नाम था वो रखा गया था, बताना जरा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो इस तरह से आपको चीजें कनेक्ट करना होगी। सेवंथ class में जो बच्चे हैं उन्हें भी आपको कनेक्ट करके पढ़ोगे बड़ा मजा आएगा, ठीक है। तो it had a long line of teachers. अब देखो क्या होता है, तो ये जो आपने देखा कि हाँ सेंट्रल एशिया से बहुत सारे सूफी सेंट्स हिंदुस्तान में आने लगे, वो सेटल होने लगे यहाँ पे। तो ये प्रोसेस जो थी it was strengthened during the time of Delhi Sultanate. फिर क्या होता है, तो बहुत सारे सूफी सेंटर्स बनाए गए, सूफी सेंटर्स बनाए गए, हॉस्पाइस बनाए गए, ठीक है। हॉस्पाइस मतलब क्या होता है, तो हॉस्पाइस एक तरह से आप ऐसे समझ लो कि हिंदुइज्म में जो क्या हो गया, हिंदुइज्म में आप देखते हो गुरुकुल टाइप से हो गया या फिर आश्रम हो गया जहां पे सेंट्स रह रहे हैं, तो वैसे ही हॉस्पाइस या खानकास बनाए गए, ठीक है, जहां पे सूफीज रह सके।
सूफी मास्टर्स रह सके, तो सूफी सेंटर्स बनाए गए, ठीक है। The Chishti Silsila was among the most influential orders, ठीक है। तो काफी सारे सिलसिलाज हैं अलग-अलग। सिलसिलाज मतलब क्या है, काफी सारे ऐसे लीनिएज हैं, जैसे एक टीचर, एक टीचर के बाद में अलग उनकी एक पूरी लाइन चालू हो गई। तो चिश्ती सिलसिला जो है, तो चिश्ती सिलसिला में जैसे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इनके बाद में जैसे आप देखोगे अजमेर में इनकी दरगाह है, ठीक। तो अजमेर में आप जाओगे तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जैसे एक दरगाह है, ठीक है। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो है, इनके बाद में आप देखोगे तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, ये भी एक चिश्ती, चिश्ती सिलसिला के सेंट रहे। देखो बहुत सारे सिलसिला है, सुहारवर्दी आपने सुना होगा, ठीक है, सुहारवर्दी सुना है आपने। आ, फिर मतलब लगभग लगभग 14 सिलसिलाज हैं ऐसे, कुछ एग्जैक्ट नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहे हैं। तो वो जो सिलसिलाज है, तो हर सिलसिला के अलग अलग क्या है, हर सिलसिला के अलग अलग आपको आ, सूफी सेंट्स देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे चिश्ती सिलसिला जो बहुत ज्यादा पॉपुलर है, तो उसमें आपको अलग अलग सेंट मिलेंगे। तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ऑफ दिल्ली हो गया, बाबा फरीद ऑफ पंजाब, ठीक है, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया दिल्ली, तो दिल्ली में आपको जो दरगाह देखने को मिलेगी वो ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की है। फिर क्या है, बंदा गरीब नवाज, गेसुर दराज ऑफ गुलबर्गा। तो ये सारे जो सेंट्स हैं, ये जो सूफी सेंट्स हैं ना, इनका क्या है, इनका अपने आप में आपको क्या देखने को मिलेगा कि एक अलग आइडिया था, एक अलग तरीका था जिसके थ्रू वो क्या करते थे, अपना डिवोशन शो करते थे, ठीक है। ये कहानी हो गई। तो अब जो सूफी मास्टर्स हैं, तो Sufi masters held their assemblies in their khanqahs और हॉस्पाइस। तो वही मैंने बताया सूफी सेंटर्स जो बनाए थे जहां पे वो लोग रहते थे उन्हें खानकाज या हॉस्पाइस कहा जाता था, और सारे लोग वहां विजिट करते थे उन खानकाज में, उन हॉस्पाइस में वो क्या करते थे, विजिट करते थे। तो क्यों विजिट करते थे, तो वहां पे क्या होता था, discussion on spiritual matters, spiritual matters पे डिस्कशन होता था, ठीक है। अब इन लोगों का दुनिया को देखने का एक अलग तरीका रहता है। सेंट जो लोग रहते हैं ना, कभी बैठना किसी सेंट के साथ में, वो दो मिनट में आपको एक अलग तरीका दिखाएंगे कि कैसे दुनिया को एक अलग नजरिए से देखा जा सकता है, ठीक। तो discussion on spiritual matters, blessings of saints. अब कोई सेंट्स हैं तो सेंट्स की ब्लेसिंग के लिए भी हम जाते हैं, कहां पे, जहां वो रहेंगे, तो आश्रम में जाते हैं, गुरुकुल में जाते हैं। वैसे ही सूफी सेंट्स कहां रहते हैं, खानकाज और हॉस्पाइस में। फिर क्या होता है, music and dance sessions were held here. अब music and dance session were held here, इसका मतलब ये मतलब डांस इंडिया डांस प्रोग्राम चल रहा है, मतलब क्या है, मैंने आपको बताया समा बांध देते थे वो। समा बांध देना मतलब क्या है, वो म्यूजिकल, वो डांस परफॉर्मेंस जिसके थ्रू आपने देखा होगा ना वो वाली मूवी एक जोधा अकबर, तो उसमें वो घूमते हैं ऐसे गोल गोल, ख्वाजा मेरे ख्वाजा वाला। तो वो क्या है, वो क्यों, क्योंकि वो उस लेवल पे पहुंच चुके हैं जहां पे उन्हें ऐसा लगता है, कभी-कभी ऐसा नहीं होता कि आप इतने खुश होते हो कि आप अपने आप आपके पैर थिरकने लगते हैं, वही चीज हो रही है यहां पे भी, ठीक है, वो सारी चीजें हो रही है। अब जैसे आप देखोगे तो prominent saints Khwaja Moinuddin Chishti of Ajmer, तो अजमेर में उनकी दरगाह है, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी दिल्ली में, फिर यहाँ पे आपको ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया दिल्ली में आपको ये दरगाह भी मिल जाएगी। ये सारी चीजें हैं जो बच्चे यहाँ पे दिल्ली में अजमेर में तो घूम के आना और बताना फिर कमेंट सेक्शन में, ठीक है। अब देखो क्या है, सूफी मास्टर्स, सूफी मास्टर्स जो थे तो they were attributed with miraculous powers that could Relieve others of their illness and troubles. देखो दुनिया में जो है ना बहुत सारा बहुत गम है, ये गाना भी है ना, दुनिया में इतना गम है मेरा गम तो कितना कम है, वही चीज है, दुनिया में बहुत परेशानी है। अब जो परेशानियां है ना, तो उन परेशानियों के चलते इंसान हरा, ह, मतलब हार जाता है, थक जाता है, फिर कहाँ जाता है वो, फिर वो भगवान के पास जाता है, ठीक है। फिर वो एक ऐसी जगह जाता है जहां वो अपना दुख आ, क्या कर सके, गा के सुना सके, अपना दुख रो के सुना सके कैसे भी। तो अधिकतर क्या होता है कि सूफी सेंट्स जो है, तो ऐसा माना जाता है इनके पास में मिरेकुलस पावर्स होगी। क्यों? क्योंकि ये इन्होंने अपने आप को इतना डिवोट कर दिया भगवान। मैंने होता है ना कि मिस्टिक माना जाता है सूफी सेंट्स को, देख लीजिए या फिर भक्ति सेंट्स को कह लीजिए। तो अब क्या होगा, जब मिस्टिक माना जाएगा तो लोग अपनी इलनेस, अपनी ट्रबल्स को लेकर इनके पास जाते हैं, इनसे प्रार्थना करते हैं, ठीक है। भक्ति सेंट, सूफी सेंट सभी के पास जाते हैं। फिर क्या होता है, तो अब क्या होता है, दी टॉम और dargah of Sufi saints became a place of pilgrimage which thousands of people of all faith throng, ठीक है। तो अब सभी धर्म के लोग और क्या करने लगे, तो अब क्योंकि मिरेकुलस पावर, जिसके पास जादू है, जिसके पास क्या है, आपकी परेशानी खत्म हो सकती, लोग जाने लगे, हजारों लोग जाने लगे, ठीक है, अपनी परेशानियों को लेके, ताकि समाधान निकाला जा सके उनकी परेशानियों का। इसी के साथ हमारा जो टॉपिक है Islam and Sufism, ये टॉपिक कंप्लीट हुआ, ठीक। अब देखो आपको एक और ये जो यहाँ पे थोड़ा सा एक एक्सट्रैक्ट है, इसके थ्रू आपको समझ में आएगा कि सूफी सेंट्स किस तरह से सोचते थे। आपकी बुक का एक्सट्रैक्ट है फाइंडिंग द लॉर्ड, तो भगवान कहां मिलेंगे आपको, ठीक है। तो जलालुद्दीन रूमी, जलालुद्दीन रूमी जो है तो ये भी एक सूफी सेंटर है सेंट्रल एशिया के, ये चिश्ती सिलसिला को बिलोंग नहीं करते थे और, ठीक है, जैसे कादरी वगैरह अलग अलग सिलसिला होते हैं, ठीक। तो Jalaluddin Rumi was a great thirteen century Sufi poet, Sufi poet from Iran who wrote in Persian, Persian में लिखते हैं। Here is an excerpt from his work, ठीक है, उनके एक मतलब राइटिंग्स में से आपको एक एक्सक्रिप्ट मिलेगा, क्या लिखना चाह रहे हैं देखो। तो he was not on the cross of Christians, Christians का जो क्रॉस होता है ना, तो ये क्या कहते हैं कि जो लॉर्ड को वो ढूंढ रहे हैं ना, फाइंडिंग द लॉर्ड, तो he was not on the cross of Christians, Christians के क्रॉस पे नहीं मिले मुझे। I went to the Hindu temples, Hindu temples में भी गया मैं, in none of them was there any sign, वहां पे भी कुछ नहीं मिला मुझे। He was not on the heights और इन दी लोलैंड्स, ना बहुत ज्यादा ऊंची जगह पे थे ना बहुत ज्यादा नीची जगह पे थे, सब जगह ढूंढ लिया मैंने, कहीं नहीं मिले मुझे। कौन? भगवान की बात कर रहे हैं, लॉर्ड की बात कर रहे हैं, अल्लाह की बात कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या होता है, तो I went to the Kaaba of Mecca, ठीक है, मक्का में भी चले गया, सऊदी अरेबिया में, वहां पे भी नहीं मुझे अल्लाह मिले इस तरह से। He was not there. I asked about him from Avicenna, ठीक है, तो अबू अबू सिना यहाँ पे एविसेना जो वेस्ट वेस्टर्न मतलब एक फिलोसोफर है ये, ठीक, उज्बेकिस्तान वाले एरिया में रहते थे, तो वेस्टर्न कंट्रीज में जैसे नाम चेंज हो जाता है ना लोगों का धीरे धीरे, तो उन्होंने क्या नाम कर दिया, एविसेना। तो एविसेना दी फिलोसोफर, फिलोसोफर से भी मैंने पूछा, उसे भी नहीं पता है कि कहां मिलेंगे।
He was beyond the range of Avicenna, मतलब, अ, लॉर्ड को मैं ढूंढ रहा था and he was beyond the range of Avicenna, उन्हें भी नहीं मिल पाए। इन्होंने बहुत सारे इन्वेंशंस वगैरह किए एविसेना ने, तो उन्हें तो पता होना चाहिए लेकिन उन्हें भी नहीं पता चला। तो I looked into my heart, मैंने अपने, अपने दिल में जब देखा ना, लेकिन तो I looked into my heart in that his place I saw him, ठीक है, he was in on other place, ठीक है। अब क्या है, तो वो कहां मिलेंगे आपको, जब, अ, एक तरह से होता है ना कि आप दुनिया में सब जगह देख रहे हो, छान रहे हो, एक बार अपने अंदर मन के अंदर टटोल के देखो तो आपको भगवान वहां मिल जाएंगे। वही चीज जैसे आप देखोगे तो रूमी ने भी क्या किया बताया, ठीक। Devotees of all backgrounds visit Sufi shrines, तो जैसे जो अलग-अलग सूफी श्राइन्स मैंने आपको बताई, सारे, सारे धर्म के लोग वहां पे जाते हैं क्योंकि परेशानी सबकी है। अब परेशानी जहां पे आपका निवारण हो सके आप वहां जाने का प्रयास करोगे। इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है ये क्या होता है, कंप्लीट होता है। मजेदार टॉपिक था, आई होप आपको सारी चीजें समझ में आई है। देख लो एक बार और फिर से स्नैप रिकैप कर लें अगर हम, तो यहाँ पे क्या जानने को मिला हमें कि सिमिलैरिटीज होती सेंट्स और सूफीज के बीच में। Sufism का जो आइडिया है, जो मेन स्ट्रीम Islam है उससे अलग हटके उन्होंने अपना व्यू पॉइंट दिया, ठीक है। सेंट्स के साथ में कितनी सिमिलैरिटी थी वो सारी, कुछ प्रोमिनेंट जो सूफी सेंट्स रहे तो गजाली, रूमी, सादी, उनके बारे में हमने पढ़ा, जाना, समझा। अब यहां पे क्या है कि वो ट्रेनिंग की जो बात कर रहे हैं वो कैसे जिक्र के थ्रू, समा के थ्रू, राग्स के थ्रू, मास्टर पीर वाला जो कंसेप्ट हमने देखा, सिलसिला वाला कंसेप्ट देखा हमने, समझा, क्लियर है। फिर कुछ प्रोमिनेंट सूफी सेंट्स के बारे में पढ़ा जो मिडिवल पीरियड में जैसे दिल्ली सल्तनत के बाद में और प्रोमिनेंट होते चले गए, तो उसमें हमने सारी चीजों को समझा। खानकाज और हॉस्पाइस मैंने आपको समझाया क्या है। इसी के साथ हमारा ये टॉपिक पूरी तरह से कंप्लीट हुआ। आया समझ में सारा सब कुछ, बताना कमेंट सेक्शन में, क्लियर है। तो Islam and Sufism ये टॉपिक कंप्लीट हुआ। अब नेक्स्ट वीडियो में हम वापस पटरी पे आ जाएंगे। तो जैसे हमने साउथ इंडिया वगैरह में जो भक्ति मूवमेंट पढ़ा था, अब नॉर्थ इंडिया में आने की बात कर रहे थे, तो नेक्स्ट वीडियो से हम नॉर्थ इंडिया में जो भक्ति मूवमेंट स्प्रेड हुआ उसके बारे में, नॉर्थ इंडियन, अ, सेंट्स जो हैं उनके बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे, समझेंगे। किसी प्रकार का डाउट है यहां तक, feel free to ask in comment section, ठीक है। मैं नहीं रिप्लाई करूंगा तो और भी दूसरे बच्चे जो आपकी तरह, अ, पढ़ रहे हैं, ठीक है, उन्हें वो चीज समझ में आ गई तो एक कम्युनिटी बिल्डअप हो जाती है और कुछ नहीं, ठीक है। तो क्या होगा, आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप एक कम्युनिटी बिल्डअप कर लोगे, क्लियर है। यहां तक सारी चीजें क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट वीडियो lecture में मिलते हैं, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.